Hello everyone, this is Shamshad here. Today we are going to study oscillator circuit. इससे पहले वाले लेक्चर में हम लोगों ने स्टडी किया था ओपैम्प के बारे में, ऑपरेशनल एम्पलीफायर के बारे में, कि ऑपरेशनल एम्पलीफायर होता क्या है और वो कैसे फंक्शन करता है, टाइप्स ऑफ ओपैम्प के बारे में कि जो मैथमेटिकल ऑपरेशन ओपैम्प परफॉर्म करता है, जैसे एडिशन, सब्ट्रैक्शन, इंटीग्रेशन, डिफरेंशिएशन, तो उसका सर्किटरी कैसा होता है। और साथ में हम लोगों ने वहाँ बात किया था एक गेन, हर एक ऑपरेशनल एम्पलीफायर जो जो डिफरेंट डिफरेंट कॉन्फ़िगरेशन में बनाया था हम लोगों ने, सबका गेन फाइंड आउट कैसे करेंगे उसको हम लोगों ने देखा था। आज हम लोग जो न्यू टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं Oscillator circuit, इसमें हम लोग देखेंगे कि Oscillator होता क्या है, Oscillator काम कैसे करता है और डिफरेंट टाइप्स ऑफ Oscillator कौन-कौन है, उसका सर्किटरी कैसा होगा। ओके, तो स्टेप बाय स्टेप हम लोग आगे बढ़ेंगे। सबसे पहले हम लोग इसके बारे में डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले ये जान लें कि Oscillator होता क्या है। तो Oscillator के बारे में सिंपली ये कहा जा सकता है कि जैसे हम लोगों ने पढ़ा कि ट्रांजिस्टर एम्पलीफायर में देखा कि कॉमन एमिटर ट्रांजिस्टर एम्पलीफायर में जो हम लोग इनपुट अप्लाई कर रहे थे, तो वो इनपुट शिफ्ट होने के बाद, यानी जब आउटपुट हम लोगों को जो मिल रहा था वो आउटपुट और इनपुट में 180 डिग्री का फेज शिफ्ट हुआ करता था। ये चीज़ हम लोग पहले बात किए, जैसे जो इनपुट सिग्नल हम लोग अप्लाई कर रहे थे किसमें, कॉमन एमिटर कॉन्फ़िगरेशन में अप्लाई जो कर रहे थे, और जो हम लोगों को आउटपुट मिल रहा था वो क्या था, एम्पलीफाइड आउटपुट था। लेकिन क्या इसका फेज शिफ्ट और इसका फेज शिफ्ट सेम था? यानी अगर ये पॉजिटिव है तो ये कैसे अप्लाई, ये आउटपुट कैसा मिलता था हमको, 180 डिग्री फेज शिफ्ट, मतलब क्या हो गया, ये उल्टा मिलता था, यानी आपको 180 का मतलब क्या हो गया, इस फॉर्म में मिलता था। ओके, 180 डिग्री फेज शिफ्ट के साथ मिलता था आउटपुट। एम्पलीफाइड जरूर होता था, यानी इसका ही मैग्नीट्यूड और इसका मैग्नीट्यूड का दोनों में क्या डिफरेंस होता है, ये कम होता था तो ये एम्पलीफाई होके बढ़ जाता था, लेकिन साथ में फेज शिफ्ट भी प्रोवाइड करता था। वो कितना फेज शिफ्ट होता था, 180 डिग्री, यानी अपोजिट, ये अगर पॉजिटिव है तो ये निगेटिव हो जाएगा। तो फीडबैक, इससे एक चैप्टर आप लोगों को एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स में एक चैप्टर पढ़ना है जिसका नाम है फीडबैक एम्पलीफायर। ओके, उसमें हम लोगों को पढ़ना होता है कि फीडबैक कितनी तरह का होता है। तो फीडबैक दो तरह का होता है। ओके, फीडबैक कितनी तरह का होता है, दो तरह का होता है। एक को कहते हैं पॉजिटिव फीडबैक और दूसरे को कहते हैं निगेटिव फीडबैक। तो पॉजिटिव फीडबैक कब होता है, जब हम लोग आउटपुट से, यानी सिंपली मान लीजिए कोई एम्पलीफायर सर्किट है, इसका ये इनपुट है और ये आउटपुट है, अगर हम लोग आउटपुट को लाके इनपुट में बेसिकली वापस कनेक्ट कर दें, यानी आउटपुट से एक कनेक्शन निकाल के लाके इनपुट में कनेक्ट कर देते हैं, तो इस तरह का कनेक्टिंग सर्किट कहलाता है फीडबैक एम्पलीफायर। ओके, तो इसमें दो तरह का फीडबैक होता है, एक होता है पॉजिटिव फीडबैक होता है, एक होता है निगेटिव। निगेटिव कब होता है, ये अगर एम्पलीफायर है तो यहाँ जो भी इनपुट अप्लाई होगा और जो आउटपुट इसके करस्पॉन्डिंग यहाँ आएगा, इन दोनों में कितना फेज शिफ्ट होगा, तो इसमें होगा 180 डिग्री का फेज शिफ्ट होगा, यानी ये पॉजिटिव है तो ये निगेटिव होगा। तो अगर आप इसको फिर से दोबारा यहाँ इनपुट में लाके कनेक्ट कर देंगे तो ये 180 डिग्री फेज शिफ्ट से आके इनपुट में जब कनेक्ट होगा तो ये क्या हो जाएगा, निगेटिव आउटपुट क्या है, निगेटिव है in comparison to the input. तो इस तरह का फीडबैक कहलाएगा निगेटिव फीडबैक एम्पलीफायर बनाएगा। ओके, लेकिन अगर हम इसमें 180 डिग्री फेज शिफ्ट यहाँ मिल गया और हम अलग से कोई सर्किट लगा दें, जैसे ये जो हमारा आउटपुट है वो क्या है, 180 डिग्री फेज शिफ्ट से हमको यहाँ पे मिल गया, सपोज ये आउटपुट, अब हम इसको क्या कर रहे हैं, इसके लिए हम एक यहाँ पे एक सर्किटरी लगा दिया अलग से, जो क्या कर रहा है 180 डिग्री फेज शिफ्ट और प्रोवाइड कर दे रहा है, यानी 180 यहाँ हुआ और फिर से ये 180 डिग्री दोबारा प्रोवाइड कर दे रहा है फेज शिफ्ट। तो दो बार जब 180 180 मिल जाएगा तो यहाँ आने के बाद कितना हो, सिग्नल क्या हो जाएगा, सिग्नल हो जाएगा 360 डिग्री फेज शिफ्ट के साथ आ जाएगा। 360 का मतलब क्या हो गया, जैसे हम कहें ये एक सिग्नल है सिनुसॉइडल सिग्नल, ठीक है, ये सिनुसॉइडल सिग्नल चल रहा है, तो यहाँ से यहाँ कितना फेज शिफ्ट है 180, 180 अगर हो गया तो निगेटिव हो गया सिग्नल, और फिर से मैंने 180 अगर यहाँ से यहाँ 180 है तो इसको फिर से अगर 180 दे दिए तो ये कितना हो गया, पॉजिटिव हो गया। तो यानी 0 से 360 अगर फेज शिफ्ट हो जाएगा तो फिर से ओरिजिनल सिग्नल क्या आ जाएगा, पॉजिटिव में आ जाएगा, आ जाएगा ना। तो यहाँ पे यानी ये इनपुट था अगर, और ये आप आउटपुट से ला रहे हैं तो दोनों सेम है, इनपुट भी उसी फेज शिफ्ट में है, आउटपुट भी उसी फेज शिफ्ट में है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एडिशन होगा। तो इस तरह का फेज शिफ्ट जिसमें क्या देखते हैं हम लोग, इस तरह का एम्पलीफायर जिसमें फीडबैक, फीडबैक जो प्रोवाइड किया जा रहा है वो टोटल फीडबैक कितना हो जाए, 360 डिग्री फेज शिफ्ट प्रोवाइड कर रहा हो। अगर फीडबैक में हम लोग जो फेज शिफ्ट प्रोवाइड करेंगे वो 360 डिग्री अगर हो जाएगा तो इस तरह का फीडबैक एम्पलीफायर कहलाता है पॉजिटिव फीडबैक एम्पलीफायर। ओके, इस तरह का एम्पलीफायर क्या कहलाता है, पॉजिटिव फीडबैक एम्पलीफायर। तो Oscillator क्या होता है, तो Oscillator एक ऐसा सर्किट है, Oscillator एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक सर्किट है जो यून मतलब डीसी सिग्नल, डायरेक्ट सिग्नल को किसमें कन्वर्ट करता है, पल्सेटिंग सिग्नल में कन्वर्ट करता है। यानी जैसे हम लोग पढ़ा ना रेक्टिफायर, रेक्टिफायर क्या करता है, एसी को डीसी में कन्वर्ट करता है। रेक्टिफायर सर्किट का क्या काम होता है, एसी सिग्नल को डीसी सिग्नल में कन्वर्ट करता है। और Oscillator क्या करता है, उसका अपोजिट, यानी डीसी को एसी में कन्वर्ट करता है। लेकिन डिफरेंस, उसके अलावा क्या डिफरेंस है, तो रेक्टिफायर में हम लोग डीसी सिग्नल को अप्लाई कर रहे थे ऑलरेडी, इनपुट में डीसी अप्लाई करते थे, सॉरी इनपुट में क्या है, एसी या सिग्नल अप्लाई करते थे, और आउटपुट में हम लोगों को क्या करता था, डीसी सिग्नल मिलता था, ठीक है। लेकिन Oscillator circuit में कोई भी इनपुट सिग्नल नहीं अप्लाई किया जाता है, Oscillator circuit में कोई भी इनपुट सिग्नल नहीं अप्लाई किया जाता है। जो भी इनपुट होता है वो वोल्टेज सप्लाई जो ऊपर में वीसीसी हम लोग देते हैं उसके थ्रू मिलता है। और ये वीसीसी जो ऊपर में हम लोग सप्लाई अप्लाई करते हैं, यानी जो कनेक्शन से वीसीसी देते हैं, उसके थ्रू क्या करता है, ये पल्सेटिंग सिग्नल को जनरेट करता है। पल्सेटिंग सिग्नल मतलब क्या, या तो सिनुसॉइडल हो सकता है या स्क्वायर वेव टाइप का सिग्नल जनरेट कर देगा, ठीक है, पल्स के फॉर्म में सिग्नल को कन्वर्ट करता है। पल्स का मतलब क्या हो गया, या तो सिनुसॉइडल या स्क्वायर वेव या रेक्टेंगुलर वेव या सातुथ वेव, यानी अलग अलग टाइप का वेव जनरेट कर सकता है जैसा हम लोगों को रिक्वायरमेंट होगा उसके अकॉर्डिंग। तो Oscillator circuit का सबसे इंपॉर्टेंट काम क्या हो गया, Oscillator circuit बिना इनपुट के, यानी इसमें कोई अलग से एक्स्ट्रा इनपुट नहीं देना पड़ता है, बिना इनपुट के ये डीसी सप्लाई को पल्सेटिंग सप्लाई में बदल देता है। डीसी सप्लाई को किसमें कन्वर्ट कर देता है, पल्सेटिंग सिग्नल में कन्वर्ट कर देता है। तो देखिए अभी जो जब तक अभी तक जो हम लोगों ने कहा उसको हम लोग एक तरह से देख लें कि होता क्या है एक्चुअली में। अभी तक तो थ्योरेटिकल बात कर रहे थे, तो एक्चुअली में Oscillator circuit होता कैसा है और ये कैसे काम करता है। तो देखिए ये एक Oscillator का टाइप है जिसका नाम है Hartley Oscillator.
ओके, तो Hartley Oscillator में क्या है, सिंपली बेसिक, अगर सब जितना भी एम्पलीफायर आपने देखा होगा या जितना भी Oscillator circuit देखा, उससे पहले ट्यून्ड एम्पलीफायर देखा, उससे पहले और भी जैसे देखा डार्लिंगटन पेयर देखा, सब मतलब जितना भी सर्किटरी अभी तक हम लोग सर्किट डायग्राम में पढ़ा है, सब में एक बेसिक चीज देखा होगा कि सब में एक कॉमन एमिटर ट्रांजिस्टर कॉन्फ़िगरेशन को यूज किया गया है। एक कॉमन एमिटर ट्रांजिस्टर कॉन्फ़िगरेशन है और उसके बाद उसमें या तो टैंक सर्किट यूज हो रहा है डिफरेंट टाइप्स का ट्यूनिंग के लिए, या फिर डिफरेंट टाइप का फीडबैक सर्किट यूज हो रहा है अलग अलग, ठीक है, और उसके करस्पॉन्डिंग उस सर्किट का नाम दिया जा रहा था। तो अभी जो हम लोग यहाँ पे पढ़ रहे हैं Oscillator, Oscillator में भी सेम क्या होता है, एक कॉमन एमिटर कॉन्फ़िगरेशन होता है जो यहाँ दिखाई दे रहा है। ओके, उसके बाद आउटपुट में एक टैंक सर्किट यूज किया जाता है, लेकिन वो पहले वाला ट्यून्ड एम्पलीफायर की तरह टैंक सर्किट नहीं होता। ट्यून्ड एम्पलीफायर वाले टैंक सर्किट में क्या था, एक इंडक्टर होता था और एक कैपेसिटर होता था, बेसिकली यही पैरेलल में कनेक्ट होता था। हम लोग कैपेसिटर को वेरी करते थे और उसके करस्पॉन्डिंग आउटपुट में देखते थे कि फ्रीक्वेंसी का मतलब जो डिजायर्ड फ्रीक्वेंसी है उसमें जो, जो हम लोगों को डिजायर्ड फ्रीक्वेंसी चाहिए वो मिल रहा है कि नहीं मिल रहा आउटपुट में, उसके करस्पॉन्डिंग हम लोग कैपेसिटर को वेरी करते रहते थे। लेकिन यहाँ पे क्या है, टैंक सर्किट क्या प्रोवाइड करता है, टैंक सर्किट यहाँ पे आपको फीडबैक प्रोवाइड करता है with the with the phase shift of 180 degree. यानी हम लोगों को जो यहाँ से आउटपुट टैंक सर्किट से जो आउटपुट मिलेगा, जो आके इन ट्रांजिस्टर के इनपुट में कनेक्टेड हो रहा है फिर से, तो ये टैंक सर्किट क्या करेगा, 180 डिग्री का फेज शिफ्ट प्रोवाइड करेगा इस आउटपुट वोल्टेज को। पहला काम क्या करेगा, ये 180 डिग्री का फेज शिफ्ट प्रोवाइड करेगा इस आउटपुट को। क्यों, यहाँ पे जो भी इनपुट होगा, बताया मैंने कि यहाँ पे मान लीजिए आप निगेटिव में अप्लाई किया इनपुट को, इस तरह से अप्लाई किया, तो यहाँ पे जो आउटपुट मिलेगा कॉमन एमिटर कॉन्फ़िगरेशन के बाद वो इन्वर्ट हो जाएगा 180 डिग्री से, तो 180 डिग्री से इन्वर्ट हो गया, हो गया, इस तरह का आउटपुट मिलेगा। फिर ये जब टैंक सर्किट से होते हुए पास करके यहाँ आएगा इनपुट में, तो फिर से क्या हो जाएगा, ये फिर से दोबारा इन्वर्ट होगा। क्यों, क्योंकि ये टैंक सर्किट जो है एक्स्ट्रा 180 डिग्री यानी एडिशनल 180 डिग्री फेज शिफ्ट ये इस टैंक सर्किट के थ्रू प्रोवाइड होगा। और यहाँ पे जो हम लोगों को सिग्नल मिलेगा इनपुट में वो किस तरह का सिग्नल होगा, वो ये सिग्नल ना होके बल्कि निगेटिव से स्टार्ट होगा और सेम इनपुट के फेज शिफ्ट में होगा, यानी जैसा इनपुट सिग्नल का फेज शिफ्ट है सेम उसी फॉर्म में मिलेगा, यानी हम लोगों को जो इनपुट मिलेगा वो इस तरह से आएगा। ओके, सेम देखिए ये भी वही, ये भी वही। अगर आप यहाँ पे पॉजिटिव अप्लाई कर रहे हैं इनपुट सिग्नल ऐसा, तो आपको जो ये फीडबैक सिग्नल आएगा वो भी क्या होगा, पॉजिटिव में होगा, ऐसा होगा। ठीक है, तो ये क्या होगा, बार बार क्या करेगा, सिग्नल के एम्पलीट्यूड को बढ़ाता जाएगा और जो आउटपुट मिलेगा ऑसिलेशन वाला वो किस फॉर्म में मिलेगा, बढ़ता हुआ ऐसा इंक्रीजिंग, इंक्रीजिंग पल्सेटिंग सिग्नल मिलेगा इस तरह से। ओके, तो Oscillator के बारे में हम लोगों ने जाना कि Oscillator circuit किससे बना होता है। तो Oscillator circuit में बेसिकली एक कॉमन एमिटर ट्रांजिस्टर कॉन्फ़िगरेशन होता है, साथ में जिसका आउटपुट जो होता है, इस कॉमन एमिटर ट्रांजिस्टर कॉन्फ़िगरेशन का जो आउटपुट होता है वो किसी ना किसी फीडबैक सर्किट से कनेक्ट होता है जो एडिशनल 180 डिग्री का फेज शिफ्ट प्रोवाइड करता है किस आउटपुट को, कॉमन एमिटर कॉन्फ़िगरेशन के आउटपुट को 180 डिग्री फेज शिफ्ट प्रोवाइड करता है। और इस फेज शिफ्ट के बाद जो इनपुट में आपका आउटपुट फीडबैक होने के बाद आ रहा है, वो इनपुट और आउटपुट क्या हो जाता है, सेम फेज में हो जाता है। सेम फेज, सेम फेज का मतलब पॉजिटिव फीडबैक। सेम फेज होने का मतलब इनपुट सिग्नल और आउटपुट सिग्नल अगर दोनों, मतलब इनपुट सिग्नल ऑलरेडी है और आउटपुट सिग्नल जो फीडबैक पास से होते हुए आ रहा है इसके पास, दोनों अगर सेम फेज में है, इसका मतलब ये हो गया कि फीडबैक जो अप्लाई हो रहा है वो कैसा है, पॉजिटिव फीडबैक अप्लाई हो रहा है। तो Oscillator में हमेशा क्या होता है, पॉजिटिव फीडबैक अप्लाई होता है। और पॉजिटिव फीडबैक के लिए क्या होता है, एक कॉमन एमिटर ट्रांजिस्टर कॉन्फ़िगरेशन होता है, साथ में एक टैंक सर्किट होता है। अब ये टैंक सर्किट पर डिपेंड करता है कि टैंक सर्किट किस टाइप का है। मे बी इसमें क्या हो सकता है, एक सेंटर, यहाँ देख रहे हैं ये कहलाएगा सेंटर टैप इंडक्टर, क्योंकि दो इंडक्टर है और बीच में उसको क्या कहेगा, सेंट्रली इसके सेंटर में टैपिंग कर दिया गया, तो ये कहलाएगा centre tap inductor based tank circuit. Okay, इसी तरह से आगे Colpitts का अगर देखेंगे तो ये कहलाएगा centre tap capacitor based oscillator circuit. ठीक है, तो ये अलग अलग डिपेंड करता है कि टैंक सर्किट कैसा है। अगर दो इंडक्टर लगा हुआ, एक कैपेसिटर लगा हुआ, तो ये टैंक सर्किट कहलाएगा क्या, centre tap inductor based tank circuit, और जो किस Oscillator को डिजाइन करेगा, Hartley Oscillator को बनाएगा। अगर हम इस सिर्फ टैंक सर्किट को बदल दें, यहाँ पे दो इंडक्टर की जगह दो कैपेसिटर लगा दें, तो ये जो Oscillator circuit हमको लोगों को मिलेगा वो कौन सा होगा, वो कहलाएगा Colpitts Oscillator. बाकी सेम है, बाकी कॉन्फ़िगरेशन सेम रहेगा। देखिए जो इसमें है वही इसमें है सेम, लेकिन सिर्फ ये टैंक सर्किट में चेंजिंग है और कुछ नहीं। टैंक सर्किट में अगर दो इंडक्टर लगा हुआ है, उसको टैप कर दिया है सेंटर में, तो ये कहलाएगा Hartley Oscillator. और अगर हम लोग इस तरह से कनेक्ट कर देंगे तो ये कहलाएगा Colpitts Oscillator. ठीक है, सिमिलरली अगर हम इस फेज शिफ्ट जो आ रहा था, मतलब टैंक सर्किट, टैंक सर्किट को अगर हम लोग इस तरह से कनेक्ट करें आरसी के फॉर्म में, यानी तीन रेजिस्टेंस और तीन कैपेसिटेंस को इस फॉर्म में कनेक्ट कर दें, यहाँ से यहाँ, ठीक है, R one C one, R two C two, R three C three, इस तरह का अगर फीडबैक से होते हुए अगर पास करेंगे, इनपुट में अप्लाई करेंगे, मतलब आउटपुट फीडबैक होते हुए इस आरसी फीडबैक से होते हुए इनपुट में आएगा, तो इस तरह का Oscillator circuit कहलाएगा RC phase shift oscillator, oscillator circuit. Okay, और अगर फीडबैक में हम लोग ब्रिज को इस्तेमाल करते हैं, Wein bridge, आपने ये इंस्ट्रूमेंटेशन में पढ़ा होगा Wein bridge, ठीक है, ब्रिज, वहां पे ब्रिज पढ़ना है, ब्रिज सर्किट के बारे में पढ़ना है, तो बहुत सारा ब्रिज सर्किट के बारे में पढ़ना है, जिसमें से एक ब्रिज होता है Wein bridge circuit. तो अगर हम लोग फीडबैक में Wein bridge circuit को यूज कर देंगे तो इस तरह का Oscillator कहलाएगा Wein bridge oscillator circuit. Okay, तो ये मैंने टाइप्स को दिखाया आपको। अब मैं डिटेल में आता हूँ इसके थ्योरेटिकल पोर्शन की तरफ, जो मैंने थ्योरी में ऑलरेडी मेंशन कर रखा है, क्या क्या चीज़, इसका डेफिनेशन, फॉर्मल डेफिनेशन, इसका वर्किंग, ये कैसे काम करता है और इसमें क्या क्या कंपोनेंट होता है, यानी क्या क्या कंपोनेंट आता है। जब आपको एग्जाम में पूछा जाएगा तो बेसिकली क्या पूछा जाएगा, क्योंकि ये ईडीडी का इलेक्ट्रॉनिक्स ड्राइंग एंड ड्राफ्टिंग का टॉपिक है, तो इसमें मेनली पूछा जाएगा draw the Hartley oscillator circuit, तो सिर्फ आपको ये ड्रॉ करना है। लेकिन जो मैं बेसिक थ्योरी बताता हूँ वो कहाँ काम आ गया, आपको ऑब्जेक्टिव में काम आएगा। तो ऑब्जेक्टिव में जो क्वेश्चन पूछा जाएगा कि Hartley Oscillator circuit का यूज कहाँ है, Hartley Oscillator circuit में इंडक्टर कितना होता है, कैपेसिटर कितना होता है, और टैप्ड जो होता है टैंक सर्किट उसमें इंडक्टर टैप्ड होता है या फिर कैपेसिटर टैप्ड होता है। तो इस तरह से सवाल घुमा फिरा के पूछा जाता है। तो आइए हम लोग फॉर्मल डेफिनेशन के ऊपर चलते हैं कि Oscillator का फॉर्मल डेफिनेशन क्या होता है, इसका वर्किंग क्या होता है। तो मैंने यहाँ मेंशन कर रखा है कि Oscillator क्या होता है। तो सबसे पहला oscillator is a circuit which produce a continuous Repeated alternating waveform. ये क्या ये क्या हम लोगों को आउटपुट में देता है? एक कंटिन्यूअस अल्टरनेटिंग वेवफॉर्म को देता है विदाउट एनी इनपुट। सबसे खास बात यह है कि हम लोगों को इसमें इनपुट सिग्नल देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो आप बोले सर इनपुट दे ही नहीं ना तो आउटपुट कैसे मिलेगा? तो इनपुट बिना इनपुट के ये आउटपुट किस तरह से दे रहा है? जैसे देखिए ये सर्किट को, इसमें कोई भी इनपुट सिग्नल यहाँ पे हम लोग अप्लाई किए हुए हैं, नहीं अप्लाई किए हुए हैं, तो इसमें इनपुट क्या हो रहा है? इनपुट कहाँ से आ रहा है? तो फीडबैक से आ रहा है, ठीक है। और आउटपुट कहाँ से आ रहा है? तो आउटपुट आ रहा है जो हम लोग वीसीसी अप्लाई किए हुए हैं सप्लाई का, वो वीसीसी ही कन्वर्ट हो रहा है अल्टरनेटिंग करंट। देखिए ये जो वीसीसी है वो डीसी है, ये डीसी होगा कांस्टेंट डीसी, ये जो है किसमें कन्वर्ट हो जा रहा है? पल्सेटिंग एसी में कन्वर्ट हो जा रहा है, हो जा रहा है कन्वर्ट। और फिर ये इसके फीडबैक में इनपुट में आ रहा है और दोबारा फिर ये प्रोसेस चलता जा रहा है, चलता जा रहा है और ये ऑसिलेशन का प्रोसेस कंटिन्यू बढ़ता रहता है, ठीक है। इसीलिए इसको कहा जाता है विदाउट इनपुट। तो यही चीज़ कहा जा रहा है Oscillator बेसिकली कन्वर्ट्स, ये क्या करता है, मतलब Oscillator का बेसिकली काम क्या होता है? तो यूनिडायरेक्शनल करंट को ये क्या किसमें कन्वर्ट कर देता है? अल्टरनेटिव वेव फॉर्म में करंट कन्वर्ट कर देता है। अल्टरनेटिंग यूनिडायरेक्शनल का मतलब क्या हो गया? डीसी। यूनिडायरेक्शनल करंट का मतलब क्या हुआ? डीसी करंट को किसमें कन्वर्ट कर देता है? अल्टरनेटिंग वेव फॉर्म में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। तो ये हम लोग यहाँ पे यही चीज़ देखा कि देखिए यहाँ पे जो अप्लाई हो रहा है वो डीसी करंट है और ये जो आ रहा है वो क्या अल्टरनेटिंग वेव फॉर्म में। तो ये डीसी को किसमें कन्वर्ट कर देता है? अल्टरनेटिंग वेव फॉर्म में कन्वर्ट कर देता है। ओके, आगे क्या है? Oscillator कन्वर्ट डायरेक्ट करंट, इसको सिंपल डेफिनेशन कह सकते हैं। तो क्या है, Oscillator कौन सा सर्किट है जो डायरेक्ट करंट को कन्वर्ट कर देता है। डायरेक्ट करंट कहाँ से आता है? पावर सप्लाई से, वीसीसी से। किसमें कन्वर्ट कर देता है? अल्टरनेटिंग करंट में कन्वर्ट कर देता है। They are widely used in many electronic devices ranging from simple clock generator to digital instrument, complex computer, peripheral. कह रहा है कि ये इसका काम कहाँ है, मतलब Oscillator circuit को हम कहाँ यूज करें, तो इसका यूज करते हैं एज ए क्लॉक। मतलब Oscillator circuit को हम लोग यूज करते हैं as a clock generator circuit. Clock generator circuit ये क्या करता है? क्लॉक जनरेट करता है, जिस क्लॉक का हम लोग इस्तेमाल कैलकुलेटर में भी करते हैं, कॉम्प्लेक्स कंप्यूटर में भी करते हैं, उसके अलावा अदर जगह पे बहुत डिफरेंट डिफरेंट पेरिफेरल जैसे हो गया आपका माइक्रो कंट्रोलर, ठीक है, उसमें भी जो क्लॉक का काम करता है वो Oscillator circuit ही करता है। तो डिफरेंट डिफरेंट बहुत सारा इसका एप्लीकेशन है, जहाँ पे भी हम लोगों को क्लॉक सर्किट चाहिए होता है, क्लॉक का जनरेशन चाहिए होता है, वहाँ हम लोग Oscillator circuit को यूज़ कर सकते हैं। ओके, एक फॉर्मल या सिंपल डेफिनेशन कह सकते हैं। तो इसमें क्या क्या होता है ये बताया, ये तो बताया गया कि ये क्या काम करता है, ठीक है, और ये क्या है इसका कंपोनेंट कैसे काम करता है वो मैंने बता दिया कि फेज शिफ्ट 180 डिग्री किससे मिलता है आपको, पहले कॉमन एमिटर कॉन्फ़िगरेशन से, यानी इसमें क्या हम लोग बताया कि पहले ये सीई कॉन्फ़िगरेशन से हम लोगों को यहाँ पे जो आउटपुट मिलता है वो 180 डिग्री फेज शिफ्ट होता है उसमें, फिर उसके बाद टैंक सर्किट से हम लोग दोबारा उसको 180 डिग्री फेज शिफ्ट प्रोवाइड करते हैं। इस तरह से टोटल फेज शिफ्ट जो सिग्नल को, इनपुट सिग्नल को मिल जाता है वो कितना हो जाता है 360, मतलब जो फेज में, जिस फेज में आपका इनपुट होता है उसी फेज में आपका आउटपुट भी आके यहाँ पे मिल जाता है इसको। तो इस तरह का फीडबैक कहलाता है पॉजिटिव फीडबैक। और due to the positive feedback this DC power supply is converted into the sinusoidal waveform.
ओके, तो इस वजह से क्या होता है, ये डीसी पावर सप्लाई किसमें कन्वर्ट हो जाता है, सिनुसॉइडल वेवफॉर्म में कन्वर्ट होता है, या फिर आपका स्क्वायर वेवफॉर्म मिलेगा यहाँ पे, या सातुथ वेवफॉर्म, जैसा आप चाहते हैं उसके करस्पॉन्डिंग यहाँ पे वेवफॉर्म जनरेट होता है। और ये वेवफॉर्म यूज किया जाता है as a clock, as a clock. Okay, तो देखिए यहाँ पे मैंने लिखा है कि इसमें कंपोनेंट कौन कौन सा होता है। तो in the other word we can say that oscillator are nothing but the amplifier circuit. ये सिंपल एक एम्पलीफायर सर्किट होता है जिसमें अलग से क्या होता है, पॉजिटिव फीडबैक प्रोवाइड करने के लिए हम लोग एक टैंक सर्किट को जोड़ देते हैं। यही चीज़ लिखा है वहाँ पे कि एक बेसिकली ये क्या होता है, एक कॉमन एमिटर ट्रांजिस्टर कॉन्फ़िगरेशन होता है जिसमें हम लोग पॉजिटिव फीडबैक प्रोवाइड करने के लिए एक अलग से टैंक सर्किट को ऐड कर देते हैं, ठीक है, जो कि पॉजिटिव फीडबैक प्रोवाइड करता है, ठीक है। आगे चलिए, the amplifier consist of amplifying active element. जिसमें क्या होता है, सबसे पहले एक एम्पलीफाइंग डिवाइस होता है जो होता है कौन, ट्रांजिस्टर या ओपैम्प होता है। तो यहाँ पे एम्पलीफाइंग डिवाइस कौन है, ये ट्रांजिस्टर है। एम्पलीफाइंग डिवाइस कौन है, ट्रांजिस्टर। इसके अलावा हम लोग ऑपरेशनल एम्पलीफायर को यूज करके भी Oscillator बनाते हैं, ठीक है। तो यहाँ हम लोग क्या करें, ट्रांजिस्टर को यूज करके Oscillator बना रहे हैं, यहाँ पे ओपैम्प लग के भी बनता है। ओके, आगे चलिए, यही लिखा है ट्रांजिस्टर या ओपैम्प दोनों में से कुछ भी यूज कर सकते हैं। And the back fed in phase in phase signal is held responsible to sustain the oscillation by making up the lossless, by making up the losses in the circuit. Simply बात कह रहा है कि आपके लिए जब भी आप Oscillator circuit डिजाइन करेंगे तो उसमें बेसिकली क्या होगा, एक ट्रांजिस्टर एम्पलीफायर होगा या फिर ऑपरेशनल एम्पलीफायर से बना हुआ एक ट्रांजिस्टर कॉन्फ़िगरेशन होगा। यहाँ पे क्या है, बीजेटी ट्रांजिस्टर, हम बीजेटी ट्रांजिस्टर को यूज कर रहे हैं, हो सकता है यहाँ पे ऑपरेशनल एम्पलीफायर को भी यूज किया जाए, ठीक है। तो ऑपरेशनल एम्पलीफायर को यूज करके भी Oscillator बनता है, बहुत सारा उसमें भी डायग्राम है, लेकिन मुझे यहाँ पे बेसिकली आपको बताना था with the help of transistor. तो ये क्या है, with the help of transistor we have design Hartley oscillator. तो ये सिंपली एक एम्पलीफायर सर्किट होता है, साथ में एक टैंक सर्किट होता है। ये 180 डिग्री फेज शिफ्ट प्रोवाइड करता है और एडिशनल 180 डिग्री यहाँ टैंक सर्किट से आता है। टोटल फेज शिफ्ट कितना होता है, 360। इस तरह से हम लोगों को जो ये आउटपुट मिलता है वो कितना होता है, वो पॉजिटिव होता है। और ये पॉजिटिव इनपुट सिग्नल लाके फिर यहाँ पे इनपुट में अप्लाई होता है और ये प्रोसेस चलता रहता है कंटिन्यू, जिसकी वजह से ये डीसी पावर सप्लाई के इस तरह का वेवफॉर्म आउटपुट में देता है, ये सिनुसॉइडल वेवफॉर्म को आउटपुट में देने लगता है। तो ऐसा सर्किटरी जिसमें डीसी पावर सप्लाई को एसी वेवफॉर्म में कन्वर्ट कर दिया जाता है, ऐसे सर्किटरी को कहते हैं Oscillator सर्किटरी। ये कितने तरह का होता है, मेनली चार तरह का, हार्टले, कॉलपिट्स, क्लैप और Wein bridge. ओके, क्लैप के बारे में चार मेनली हम लोग चार पढ़ रहे हैं, ऐसा तो पांच ज़्यादातर यूज होता है कॉमनली, पांच और भी बहुत सारा है, यहाँ डिफरेंट डिफरेंट बहुत तरह का होता है, लेकिन जो इंपॉर्टेंट सबसे ज़्यादा जो आपको पढ़ना है वो है हार्टले, फिर कॉलपिट, फिर RC-phase shift और Wein ब्रिज। ये चार कम से कम इसका सर्किट आपको ध्यान में रहना चाहिए कि क्या डिफरेंस है दोनों में, मतलब ये सारे सर्किट में क्या डिफरेंस है और कैसे ड्रा करना है। सिंपली सब में एक चीज़ कॉमन है, जब भी सब, ये सब याद कीजिएगा ना, अगर रटिएगा बैठ के तो कभी ज़िंदगी में आपको समझ में नहीं आने वाला है कि कैसे सर्किट ड्रॉ करना है, लेकिन अगर आप समझ जाएंगे तो वो आसानी से ड्रॉ कर सकते हैं। देखिए सब में एक चीज़ कॉमन है, वो क्या है, कॉमन एमिटर कॉन्फ़िगरेशन। तो ये बना लीजिए सबसे पहला काम, ठीक है। सबका एक चीज़ कॉमन, दूसरा चीज़ क्या कॉमन है कि सब में कलेक्टर टर्मिनल से निकल के एक टैंक सर्किट ऐड हो रहा है। तो देखिए चाहे ये हार्टले देख लें, चाहे आप कॉलपिट देख लें, चाहे आप क्लैप देख लें, चाहे आप इसको देख लें, सब में क्या देख रहे हैं, फाइनली आपको कलेक्टर से निकल के क्या है आपका आउटपुट से निकल के आपका आउटपुट क्या है, एक फीडबैक फीडबैक सर्किट से होते हुए फीडबैक टैंक सर्किट हो सकता है, या फिर फीडबैक आरसी सर्किट हो सकता है, या Wein bridge circuit हो सकता है फीडबैक में, उससे होते हुए इनपुट में जाता है। तो पहले सबसे पहला काम ट्रांजिस्टर कॉन्फ़िगरेशन को ड्रा कर लेना है, फिर एक टैंक सर्किट ड्रा करना है। तो हार्टले और कॉलपिट लगभग सेम है, दिखने में एकदम सेम है, सिर्फ फर्क क्या है टैंक सर्किट में। हार्टले में जो टैंक सर्किट होता है उसमें क्या होता है, सेंटर टैप इंडक्टर होता है, यानी दो इंडक्टर होता है और दोनों को सेंट्रली टैप कर दिया जाता है, ठीक है। सेंटर को ले आए ग्राउंडेड कर दिया गया, इसको कहते हैं सेंटर टैप्ड, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, दो इंडक्टर होता है, एक कैपेसिटर होता है। जबकि कॉलपिट में क्या होता है, दो कैपेसिटर एक इंडक्टर होता है। इसमें इंडक्टर को सेंटर टैप करते हैं, कॉलपिट में कैपेसिटर को सेंटर टैप करते हैं। बाकी कॉन्फ़िगरेशन एकदम सेम एज it is, देखिए दोनों सेम, ओके। तो ये डिफरेंस हुआ हार्टले और कॉलपिट में। उसी तरह से आते हैं RC-phase shift. तो RC-phase shift में 180 डिग्री जो फेज शिफ्ट प्रोवाइड किया जाता है वो किसके थ्रू प्रोवाइड किया जाता है, with the help of this RC phase shift, okay. This RC circuit के द्वारा यहाँ पे 180 डिग्री का फेज शिफ्ट प्रोवाइड किया जाता है। आगे इसमें जो 180 डिग्री का फेज शिफ्ट प्रोवाइड किया जाता है वो with the help of Wien bridge. तो ये अलग अलग Oscillator circuit है जिसका एप्लीकेशन मैंने नीचे मेंशन कर रखा है कि इसका एप्लीकेशन क्या है और ये कहाँ यूज होता है। जैसे हार्टले Oscillator का कॉमनली यूज कहाँ किया जाता है, रेडियो फ्रीक्वेंसी में। रेडियो फ्रीक्वेंसी Oscillator अगर बनाना होता है तो हम लोग हार्टले को यूज करते हैं। रेडियो फ्रीक्वेंसी का रेंज क्या होता है, तो 20 किलो हर्ट्ज से 30 मेगा हर्ट्ज। तो यानी इस तरह में इसमें से किसी भी सिग्नल फ्रीक्वेंसी को अगर जनरेट करना होता है तो हम लोग कौन सा Oscillator circuit use करते हैं, बेसिकली हार्टले Oscillator circuit को यूज करते हैं। कॉलपिट में क्या है, तो ये इस्तेमाल होता है बेसिकली लो डिस्टॉर्शन वाला साइन वेव अगर डिजाइन करना होता है हम लोगों को। अगर हम लोग चाहते हैं कि ऐसा साइन वेव डिजाइन हो जिसका डिस्टॉर्शन कम हो और फ्रीक्वेंसी रेंज कहाँ से कहाँ हो, 30 किलो हर्ट्ज से 30 मेगा हर्ट्ज। इसमें कहाँ है 20 किलो हर्ट्ज से, इसमें 30 किलो हर्ट्ज से 30 मेगा हर्ट्ज। तो जब हमको इस तरह का रिक्वायरमेंट होता है तो हम लोग कॉलपिट Oscillator को कॉलपिट Oscillator को यूज करते हैं। RC-phase shift कहाँ होता है, RC-phase shift को हम लोग कहाँ यूज करते हैं, जहाँ पे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बनाना हो या फिर जीपीएस यूनिट को बनाना हो, जीपीएस सिग्नल के लिए जीपीएस कंट्रोलिंग सर्किटरी को बनाना हो या फिर वॉइस सिंथेसिस के लिए यूज करना हो, तो वहाँ पे हम लोग RC-phase shift को यूज करते हैं। और Wein bridge क्या है, तो Wein bridge Oscillator का सबसे इंपॉर्टेंट एग्जांपल ये है कि इसका इस्तेमाल हम लोग कहाँ करते हैं, जहाँ पे हम लोगों को गुड फ्रीक्वेंसी स्टेबिलिटी चाहिए होता है और लो डिस्टॉर्शन चाहिए होता है, डिस्टॉर्शन कम से कम। बेसिकली हम बात करें तो सब में जितना भी हम लोग Oscillator circuit पढ़ें, चार भी, चार तरह का, चारों में क्या है, सब एक ही काम करता है। पावर सप्लाई जो देते हैं हम लोग डीसी, उसको कन्वर्ट कर देता है सिनुसॉइडल वेव फॉर्म में कन्वर्ट कर देता है। ओके, अब वो सिनुसॉइडल वेव फॉर्म को हम लोग कैसे यूज़ करते हैं, एज ए क्लॉक यूज़ करते हैं डिफरेंट डिफरेंट सर्किट में। जहाँ पे हम लोग क्लॉक की जरूरत होती है, क्लॉक सिग्नल की, तो हम लोग Oscillator circuit से क्लॉक जनरेट करते हैं और उस क्लॉक को फिर अपने डिवाइस में यूज़ कर लेते हैं। ओके, तो आई होप आपको ये Oscillator का पूरा बेसिक फंडा समझ में आ गया होगा कि Oscillator कैसे काम करता है, Types of Oscillator क्या होता है और कैसे बनाना है, हार्टले कैसे Colpitts बनाना है, कैसे Wein bridge बनाना है। तो सिर्फ डिफरेंस क्या था, बेसिकली टैंक, टैंक सर्किट जो हम लोग यूज़ कर रहे थे, हार्टले और Colpitts में क्या डिफरेंस है, बेसिकली टैंक सर्किट के कंपोनेंट का, कि टैंक सर्किट में दो इंडक्टर लगा होता है हार्टले में, Colpitts में क्या होता है दो कैपेसिटर लगा होता है, एक इंडक्टर लगा होता है। ठीक है, ये बेसिक सिंपल सा डिफरेंस था। Wein bridge में क्या है, Wein bridge ही लगा रहा था डायरेक्ट। RC-phase shift में क्या था, था तीन आरसी तीन आरसी कंपोनेंट को इस तरह से अरेंज किया था कि टोटल फेज शिफ्ट कितना हो जाए, 360 मिलने लग गया सिंपली। तो आई होप आपको ये समझ में आ गया हो। Thank you so much for watching this. We will meet in the next lecture.